भारत के दस सबसे रहस्मी जगे भारत के कुछ ऐसी रहस्मी स्थान भी है जो आपको विल्कुछ अचमित करने वाली हो सकती है इस वीडियो में हम आपको भारत के दस पर्मुक रहस्मी स्थानों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपके लिए किसी पहले से कम नहीं होंगे पार्ट टू नंबर वन भानगट किला रस्थान सतरवी सतापदी में निर्मित भानगट किला रस्थान में एक कतिवीदी का कहने था यह उतंगी के अनुसारिये इतना सुंदर विथाकी जैपूर के गुलाबी सहर को इसके लिए डियाइन के बाद बनाया गया था हालाकि किले के अच्छे दिन जल्दी समाप्थ हो गए और अब भानगट किले को भारत में सबसे ज़्यादा रस्थानों में से एक के रूपे जाना जाता है इतना ही नहीं किले के पास भारती पुरत्वे बोट के नोटिस बोट पर भी सुरियस्ते अफ्यादा की विच टूरियसम के लिए परवेश की मनाही है इस किले की देखरेक भारसतका द्वारा की जाती है किले के चारों तरह भारती पुरत्वे सर्वेक्षन A.S.I. की टीम मौजूद रहती है पुरत्वे विवाग दुवारा इस छेत्र में सुर्य अस्ते के बाद किसी भी व्यक्ति के रुखने की अनुमती नहीं है इसलिए इस जगा पर जाने के लिए आप सुर्य अस्ते से पहले का समय चुन सकते हैं नमबर टू जल महल जैपूर जैपूर के बाहरी आलाके में मान सागर जिल के केंदर में पुर्वेकियों और मुख्य किये हुए सांधार और सांध जल महल इस्तित है यह नाराइगर पहाड़ियों से घिरा है यह का मुरिदी वालक महल का भी महराजों के लिए सुटिंग लौई था और अब यह दुनिया भर के कई आतंक तुंगों को अपनी ओर कर्सित करता है जल महल का निर्मार 1750 को दसक में किया गया था और इसका संचालन महाराजा मधोसिंग ने किया था यह वास्तु में भारत के सबसे बहतर फोटो सुट दोगेशन में से एक है इस महल की सबसे खास बात यह है कि केवली एक मंजिला जो की जल स्तर से उपर दिखाई देता है वास्ता में चार मंजिला नीचे डूबे हुए हैं यह वास्तु कला के मुगल और राजपुत सहलियों के सन्योजर रिमित सबसे सुंदर वास्तु सिल्फ उस महलों में से एक है किले के अंदर परवेस निशित है लेकिन नौका विहार करते समय काफ़े दूर से दिरिस आपको मन मोक्त करने के लिए प्रयाप्त है साम के समय किला रोसनी करता है और जिल में किले का परतिम बिल्कुल भवेरुप से निशित आता है आपकी परवासाली संदता और अकरसन महल के साथ जल महल एक खुबसूरत परिटन स्थल बन गया है जल महल के रहस्ते को पास से देखने के लिए आपको भी एक बार इस जगा के यातरा करना चाहिए नमबर थरी इंडिया की मिस्टीडियस प्लेस लिविंग ट्रे बिरिज मेघाले के शेरापुंजी में घासी और जन्यटी जन्जाती के लोगों दवारह पेडो के फुल का निर्मान क्या जाता है यहां के लोग पेडो की मोटी जड़ों और सखाओं को नदी के एक किनारे दूसरे किनारे पर जोड़कर पुल का निर्मार करते हैं पेड़े एक दूसरे से चिपके होते हैं, जिससे नदी के बीच एक परकरतिक पूल का निर्मार होता है, यह जगा परेटों को बहुत ही अगरस्त लगती है, जो इनके लिए किसी रहस्य से कम नहीं है, नमबर फूर, भारत के रहस्य में घटना की जगा सीवपूर के पर उठाते हैं, इसके अलावा यह सर्त भी होती है कि बत्थर को उठाते समय सत नाम पर जाप किया जाना चाहिए, अन्यथा परियास असफल हो जाता है, जो किसी रहस्य से कम नहीं है, नमबर फाइब, इंडिया में घुमे लाइक परमुग रहस्य में जगा फुक्ताल मठ लदा की बरफेलियों पाड़ियों पर बना हुआ फुक्ताल मठ की सरचना, बदुमक्यों के छटे के समान यह गुफा के अंदर बना हुआ यह मठ 25 साल पुराना माना जाता है, उस गुफा में बने मठ के सामने एक गहरी खाई है, इस मठ पर पहुचना बहुत ही मुश्कि अच्छव के दरवाजे रहित मकान, महरास्ट का सनीज सिंगापूर रवाओं एक अनोखा गाओं किसी रहसे से कम नहीं है, यहां के किसी भी घर में दरवाजे नहीं है, इसके अलावा वो अपनी कीमती चीज़ों को बंद नहीं करते हैं, यह सनी सिंगापूर की यह माना ज यह समुन्दी टट जो उच जवाहर के कारण गायब हो जाता है और जवाहर कम होने के बाद यह फिर से दिखने लगता है। उडिसा का यह टट हाइडन सिक के बीच के नाम से भी जाना जाता है। नमबर एट मैगनिट हील ले लदा कर लोग पिरे मैगनिट हील एक रचकरवाती पहाड़ी है जहां वहां पुरत्वा गरसन बलको धता बताते हैं और चिनी इससान पर खड़े होने पर यह पहाड़ी की और बठती है। वाली सड़क परतीत होती है जो कार को धीरे जरे गती परदान करती है जो गुरुत्वा करसन के विरिद उपर की और जाती हुई परतीत होती है। जब इसे नीचे के और लुटका दिया जाता है वज़ा कुछ भी हो लेगन ये एक जगा वास्ता में रस्मी है। नमब नाइन इंडिया के सबसे फेमास बिस्टिर्स जगा बैली सिंग रोक महाबली पुरम की एक विसाल चटान भी किसी रसे तकम नहीं है। यहाँ डाय सो टैनवा पाच मिटर व्यास की ये चटान एक चिकनी ढलान पर बीना हिले डूले रखी हुई है। इस वीडियो में आपने भारत के दस्ताब से रस्मी जगों के बारे में जाना है। और ये वीडिव अपने दोस्तों में सैर करें ताकि उने पता लगया अपकी